तैयार कर रहे हैं सिंगम को बस नहीं हमने अपनी नहीं गए का कोई नाम तो नहीं रखा है लेकिन इसे हम सुभा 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 जब घास पर ओस होती है न उस ताइम हम इसे खुला चोड़ देते हैं फिर यह अपना दबदब घास को खाती रहती है और अपना पेट बहुत पुछी तरह से भर लेती है क्या करने वाले हैं पापा जी के ओर्डर्स हैं कि गाड़ी को हमें चलाना है 20-22 की स्पीड पर 20-22 की स्पीड पर सिंगम के आगे चलाना है हमें देखना है कि हमारी गाड़ी का वो पीछा कैसा करता है अंशल भाई खड़ा हो जाएगा यहां से सनरूफ पर से वो पीछे देखता रहेगा और तरीक के से चलाते रहेंगे ठीक है गंगा सिनान के दोस्तों बचे कितने दिन है लगबग साथ या आठ घुमाई और करेंगे हम सिंगम की उसके बाद तो सीधर डिरेक्टिव बहा जाएगा क्योंकि दिन ही कम बच रहे है लगबग 20 दिन के आसपास 20 दिन पूरे 20 दिन अब से हम निकल जाएगे गंगा सनान के मेले में और ये रहा सिंगम सिंगम से ठीक है जी ठीक है 20-20 के मीटर पर रखना है पापा ने कहा है इसमें लगा लेते हैं डिजिटल मीटर ये तो क्रूज मोरो लग गया इसमें लगा गया है ये डिजिटल स्पीड और मोडते हैं इस साइड देखते हैं कि आज 20-20 के टापे पर कैसे चलता है हमारा सिंगम कर्ष्ट करना पड़ेगा उपर खड़े हो जाओ हाँ बई कैसे चल रहा है बड़े जब्रावाई तो बई बात ये है कि एक साइड से तो हमने इसकी करवा दी है घुमाई ठीक है चार या पांच किलोमेटर आगे है अब चार या पांच किलोमेटर वापस जाना है वापस जाते हैं टाइम घोड़ा हो बैसा हो या फिर बैल हो वापस अब जाते हैं अपने घर पर जब वो वापस अपनी घर की तरफ जाएगा तो स्पीड में जाएगा खुश हो कर जाएगा और वो ही हमें देखना है कि अब कितने की स्पीड पर चलता है पापा ने कहा है पापा ने कितने की स्पीड बताई तीस पर रखते हैं भाई ठीक है क्या कर रहा है भी है फड़ा रिलेक्स करा रहे है पापजी से और इसके बाद मोड़ कर चलते हैं वापस लगबग चार-पांच चार-पांच है वहाँ से आलो बस गंगा से नंतग ना हम इसको और भी पच्छीश किलो मिटर के दो गुमाई कर देंगे और बता चलो गंगे माई की जाय है वेटे है पच्छीश तीस पर रखेंगे भाई अब दूसरे साट बैठे है ना जाल गाड़े पर चड़ने को तहीं आया है चड़ादे पर एक के माई की जै कि दोस्तो सिंगहम रापस आ चुका है और पापा जी उसे कूल डाउन कर रहे है लेकिन किधर गए इधर है 흥 महां पर कूल्डाउन कर रहे हैं और बार ही आती है इस फिरक की इसे जरा अंदर कर देते हैं अंगा फिरक को अंदर कर देते हैं वह आगल प्रिकाश को बिटा नहीं है अरे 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 बहुत बढ़िया बैठे गोड़े पर बैठ रहा है कि खड़े गोड़े पर बैठना अज कौन सी डाइट चल रही है इसके चने चल रहे हैं और कितने मज़े से खारा है चने नील अच्छे भी लग रहे हैं से वैसी बढ़िया दबा के खा रहा है यानि कि चनों पर लग सकता है लगाना चाहें तो इसके लिए चने लाया करेंगे आज क्या किया है आज कमांडो को हमने तयार कर अंशल को उसको उपर बिढ़ा दिया है हर इंसान को अपने ऊपर बिढ़ाने की कमांडो की आदत होनी चाहिए तो मैं जा रहा हूँ अब अंशल के पीछे हम उसको सिर्फ और सिर्फ कच्चे में ही उसकी प्रेक्टिस कराएंगे पक्ये पर नहीं कराएंगे चलते हैं लो भई पापजी के ओडर्स थे कि इसको हमें धुड़की पर दोड़ाना है और ये क्या दोड़ रहा है ज्यादा गदकी लगने लग जाएं तो समझ जाएंगे कि दुड़की है ऐसे दुड़की बगा दुड़की भाई यहां मैंने गाड़ी पार कर दी है बिलकुल कुए के साइड में यहां पर साइड में ट्यूब वेल है और बिलकुल साइड में है खेत और चलते हैं गाड़ी से बाहर यह खेत आ चुका है मैं यहां केला खा रहा हूँ और इस खेत में होती है इसकी रूंधाई यानि कि जो भी प्रेक्टिस होती है वो इसी खेत में होती है यहां पर इसकी ट्रेनिंग चालू है, धीरे धीरे से फुल छोटने की कोशिश कर, धीरे धीरे, हम चाहते हैं कि हम इसका खेत का पूरा चक्र लगवाया करें, यह खेत काफी बड़ा है, यहां आसपास सबसे बड़ा खेत हमें यही दिखा है, इससे बड़ा एक और था, लेक इसमें कुछ बू नहीं रहा है, जब तक यह नहीं बूता हम चला सकते हैं अपने घोडे को, हम बहुत अथे, मौड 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 ऐसे, शाबाज, बहुत अथे, अरामसे, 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 मौड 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 कि यहां रोक पिच्छे कू बस इसी कर रोक के है अब पिछ्षे अपड़न विए ऐसे खडा ना ऐसे है अचा हां डो हम कोशिश करते हैं दोस्तों कुछ एडवांस भी ट्रेन करने की गोड़ा सीधा चलता है सीधा तो चलते चलता है उल्टा चलना भी आना चाहिए कहीं भी मुड़ जाना चाहिए जहां को भी हम चाहिए जहां को भी गोड़ा चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए अब चलते हैं वापस फार्म पर और बाकी जानवरो से मिलते हैं नेवले तीन चार नेवले वहीं बैठे थे बिल्कुल रास्ते में हमें देखकर भाग गए क्यों भाई इसके दो पैरों में नाल नहीं थी हैं और अब पिछलों में जरा चैक करता हूं बेटा पैर उठाना है ला पैर दे बास लए दिखियो देखो देखो देख दिखा बास इसमें बची है एक में बच रही है एक नाल कहां गई बई कच्छे में चलाने के बावजूद तुन्हें नाल गयाब कर दी एक नाल ये भी हमें उखाड नहीं पड़ेगी पता नी काले घोड़े के नाल तो मांगने से भी नहीं मिलती है जेब में तो नहीं